तो यहाँ लिया है मैंने एकदम फ्रेश मटर लिए हुए हैं, एक किलो मटर है ये। और अब इसको हम यहाँ पे सिलबट्टे पे पीसेंगे। तो निमोना तो मैंने कई बार बनाया है, लेकिन मैं सिलबट्टे पे पहली बार पीस के बना रही हूँ। लेकिन इसका सिलबट्टे पे पीसने से इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। मिक्सी में तो हम फटाफट से पीस के बना लेते हैं, लेकिन सिलबट्टे पे पीसने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जो स्वाद है वो बहुत ही दुगना आता है। तो आप एक बार ज़रूर सिलबट्टे पे बना के ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी। तो यहाँ मैं सिलबट्टे पे मटर को पीस रही हूँ, तो दरदरा मैं यहाँ पे इसको पीस लूँगी। तो आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे दरदरा पीस रही हूँ और पानी का हमें इस्तेमाल नहीं करना है पीसते वक्त, क्योंकि मटर में इतना मॉइस्चर होता है कि वो अपना पानी जो है खुद ही छोड़ता है। तो यहाँ पे हमें इसको सूखा ही पीसना है, दरदरा करके पीसना है। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारे मटर पीस के तैयार करूँगी और कुछ मटर मैं यहाँ पे छोड़ भी दूँगी, कुछ दाने जो हैं मटर के। तो यहाँ देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे पीसना है, सारे मटर मैं इसी तरीके से पीस के निकाल लूँगी। तो यहाँ मैं एक बाउल में निकाल ले रही हूँ इसको। तो यहाँ देखिए मैंने सारे मटर पीस लिए हैं और कुछ दाने मैंने मटर के इस तरीके से छोड़ दिए हैं, इस तरह से छोड़ा जाता है कुछ दाने। तो यहाँ मैंने लिया है एक मुट्ठी, मैंने यहाँ पे लिया है हरा धनिया, जिसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और इसको भी मैं यहाँ पे एकदम बारीक पीस लूँगी। तो यहाँ मैं इसका एकदम फाइन पेस्ट तैयार करूँगी। तो देखिए यहाँ पे इससे क्या होगा, जब इसमें मैं डालूंगी तो कलर बहुत ही बढ़िया आएगा निमोने का। तो यहाँ मैं एकदम धनिए को जो है एकदम बारीक पीस ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो यहाँ देखिए धनिया भी पीस के तैयार है और इसको मैं अब यहाँ पे कट, उसी कटोरे में निकाल लूँगी जिससे मैंने मटर को पीस के निकाला है। तो यहाँ मैंने देखिए मटर को, धनिए को भी इसमें मटर में निकाल लिया है और इसको मैं रख दूंगी साइड में। और यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे, कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तो तेल को यहाँ पे हमें अच्छे से गर्म करना है। सरसों का तेल की तो बात ही बहुत अलग होती है, इसमें बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिसको बारीक टुकड़ों में मैंने काट लिया है। तो यहाँ मैं डाल दूंगी और थोड़ा सा मैं बचा लूँगी जिसको हम बाद में यूज़ करेंगे। तो इतना मैंने बचा लिया है, इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। तो अब इसको हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। तो फ्लेम मैंने अभी मीडियम पे रखी हुई है, तो यहाँ मैं इसको हल्का सा सौटे कर लेती हूँ। तो देखिए हल्का सा ये सौटे हो चुका है। और अब मैंने यहाँ पे लिया हुआ है तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिसको स्लाइसेस में काट लिया है, तो वो भी मैं इसमें डाल दूंगी यहाँ पे। और इसको भी मैं थोड़ी देर भून लूँगी ताकि आलू का जो कच्चापन है थोड़ा सा निकल जाए। तो यहाँ मैं थोड़ी देर इसको भून लेती हूँ। और देखिए थोड़ा सा ये भुन गया है। और यहाँ मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे इसको भी मैं भून लूँगी ताकि इसका कच्चापन भी जो है वो निकल जाए। तो फ्लेम को मैंने अभी मीडियम पे ही रखा हुआ है और ये भी भुन चुका है। अब जो हमने मटर और धनिया पीस के रखा था वो मैं इसमें सारा डाल दूंगी। तो देखिए सारा इसमें मैं डाल दे रही हूँ और आप देखिएगा जो तेल है बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा जैसे ही हम मटर में इसको मिक्स करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल भी तेल नहीं दिखाई दे रहा है इसमें।
तो मैं पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने मिक्स कर लिया है अच्छे से और इसी के साथ और अब डाल रही हूँ यहाँ पे एक छोटा टमाटर जिसको मैंने छोटे छोटे हिस्सों में काट लिया है।
और
इसको भी अब मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। हल्दी हमें बहुत ही कम डालना है यहाँ पे। और अब डाल रही हूँ आधा चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। इसके साथ मैं डालूंगी यहाँ पे अब आधा चम्मच डाल रही हूँ धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल रही हूँ गरम मसाला पाउडर और आधा ही चम्मच मैं यहाँ पे डालूंगी नमक। तो नमक हम यहाँ पे कम डा, कम डालेंगे, एकदम तेज़ नमक नहीं डालेंगे, यहाँ पे हमें नमक कम डालना है। तो ये सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और इसको 10 minute low to medium flame पे अच्छे से भूनूंगी। अभी ये देखिए चिपका चिपका लग रहा है, जब ये भुन जाएगा अच्छे तरीके से तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और ये थोड़ा सा खिला खिला हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो चुका है और मैंने इसको अच्छे से 10 minute low to medium flame पे भुन भी लिया है। तो ये देखिए इसको भुनना बहुत ज़रूरी है, आप जितना इसको अच्छे से भुनेंगे आपका निमोना बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो यहाँ देखिए मैंने इसको भुन लिया है और ये भुनते भुनते श्रिंक भी हो गया है, सिकुड़ गया है, कैसे आपको दिख भी रहा होगा। कलर चेंज हो चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है और अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो ग्लास पानी डाल दे रही हूँ यहाँ पे। तो दो ग्लास पानी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, पहले इसको मिक्स कर लेती हूँ, फिर थोड़ा सा पानी फिर और ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं पानी थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ। तो दो ग्लास पानी मैंने यहाँ पे डाला है और अब इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो अब मैं इसको ढक के पकाऊंगी जब तक इसमें बॉईल ना आ जाए। तो देखिए बॉईल आ गया है और फिर अब इसको ढक के पका लेंगे थोड़ी देर के लिए और इसको मैं दूसरे गैस पे शिफ्ट कर दे रही हूँ। तो धीमे से मैंने धीमे करके उसको दूसरे गैस पे रख दिया है और अब तड़का लगा रही हूँ। तो यहाँ एक बड़ा चम्मच में डाल रही हूँ देसी घी। तो देसी घी का इसमें बहुत बड़ा रोल है इस निमोने में, जब तक देसी घी का छौंका नहीं लगता है तब तक मज़ा नहीं आता है। तो यहाँ मैंने दो डाला है तेज़पत्ता, आधा चम्मच डाल रही हूँ जीरा। तो और जो हमने प्याज जो बचा के रखा था वो अब मैं सारा यहाँ पे डाल दूँगी। तो प्याज को हमें अब यहाँ पे ब्राउन कर लेना है, तो अच्छे से भून लेंगे प्याज को यहाँ पे। तो यहाँ मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। तो अब ये ब्राउन नहीं हुआ है, इसको ब्राउन करना है हमें। तो देखिए ब्राउन हो चुका है और अब मैं इसको उतार लेती हूँ गैस से और छौंका लगा लेती हूँ। तो चलिए इसमें छौंका लगा लेते हैं, डाल के हम थोड़ी देर इसको छोड़ देंगे। तो चलिए अब देखते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है। मिक्स कर लेते हैं इसको एक बार।
तो चलिए ये निमोना जो है बनके तैयार है, सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है, कितना बढ़िया इसका कलर भी आया है और खाने में भी ये उतना ही टेस्टी है जितना दिख रहा है आपको। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना के ट्राई करें, सिलबट्टे पे पीस के बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ देखिए निमोना बनके तैयार है। रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स से मेरे को ज़रूर लिख के बताएं। Thank you.